दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से साप्ताहिक करंट अफेयर को क्वेश्चन के माध्यम से रिवीजन करेंगे। यह रिवीजन वीडियो हर सप्ताह के आखिरी में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ आएगा। तो चलिए एक जुलाई से लेकर 6 जुलाई तक के करंट अफेयर को रिवीजन करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं कि किसे बीएसएनएल का सीएमडी नियुक्त किया गया है। तो बीएसएनएल का सीएमडी किसे नियुक्त किया है ये आप लोगों को बताना है। मैंने पिछले अपने करंट अफेयर के वीडियो में पूरे क्वेश्चन कवर किए हुए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो आप लोग चैनल पे जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमने आपसे पूछा कि किसे बीएसएनएल का सीएमडी नियुक्त किया है। आप लोग सोचिए, इसके आंसर मैं वीडियो के लास्ट में दूंगा। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार द्वारा सत्रह पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जातियों की सूची में शामिल किया गया है। ये क्वेश्चन मैंने आपको उस समय भी समझाया था कि राज्य सरकार द्वारा किसी भी जातियों को दूसरी अनुसूचित जातियों या एसटी जातियों में बदलने का अधिकार नहीं है, ये मात्र अधिकार केवल संसद का है। तो ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार द्वारा सत्रह पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जातियों में शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले अब कितनी भाषाओं में आएंगे। अभी तक सुप्रीम कोर्ट के फैसले मात्र इंग्लिश लैंग्वेज में आते थे, लेकिन अभी उन्होंने इस पर फैसला दिया है कि अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले कितनी भाषाओं में आएंगे ये आप लोगों को मुझे बताना है। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट किस राज्य सरकार पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक हज़ार करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। मैं आपको यहाँ हिंट दे सकता हूँ कि पूर्वोत्तर का एक राज्य है, क्योंकि अभी पिछले सप्ताह पूर्वोत्तर के तीन राज्य चर्चा में मैंने इस वीडियो के माध्यम से तीनों राज्यों को कवर किया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे बताएंगे कि किस राज्य सरकार पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा सौ करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि जल शक्ति अभियान का राजदूत किसे नियुक्त किया है। जल शक्ति अभियान केंद्र सरकार द्वारा चलाया गया एक अभियान है <clears throat> जल के संरक्षण के लिए, और इसका अभियान अभी हाल ही में नियुक्त किया है और ये मैंने लास्ट वीडियो में कवर किया था। अगला क्वेश्चन है कि आरबीआई का डिप्टी गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है। वर्तमान में आरबीआई का गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं और आरबीआई के डिप्टी गवर्नर जो पहले भी आरबीआई के डिप्टी गवर्नर रह चुके हैं उनका ही फिर से नियुक्ति की गई है। हिंट आपको दे दी गई है, तो आपको ये बताना है। अगला क्वेश्चन है कि आईबीएसएफ स्नूकर वर्ल्ड कप किस देश में आयोजित हुआ था। ये चर्चा में क्यों रहा था? क्योंकि यहाँ पे भारत फाइनल में तो पहुंचा था लेकिन पाकिस्तान से हार गया था। तो ये किस देश में आयोजित हुई थी ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है अमेरिकी राष्ट्रपति उत्तर कोरिया की सीमा पर कब गए थे। इस क्वेश्चन को मार्क कर लेना और कोई भी पेपर जान देने जब भी आप जाएं तो इसको एक बार जरूर रिवीजन कर लें, क्योंकि डेट पूछ सकता है या आपसे समानांतर रेखा जो भी उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच में पड़ती है अंतर्राष्ट्रीय रेखा, उस उसके बारे में पूछ सकता है। तो अभी हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप गए थे, तो किस डेट को गए थे?
रिवीजन वीडियो में देख के आप बताइए। अगला क्वेश्चन है कि भारत और फ्रांस के मध्य कौन सा संयुक्त अभ्यास संपन्न हुआ था? यहाँ कौन आएगा, कौन सा संयुक्त अभ्यास संपन्न हुआ था? ये संयुक्त अभ्यास छठवां था। कौन सा था? अगला क्वेश्चन है कि भारतीय तटरक्षक बल के इंडियन कोस्ट गार्ड के तेईसवें प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? ये नियुक्ति से रिलेटेड सवाल है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत की सबसे लंबी विद्युतीकृत रेलवे सुरंग किस राज्य में स्थित है? भारत की सबसे लंबी विद्युतीकृत रेलवे सुरंग 6.6 किलोमीटर लंबी है, जिसकी लागत 460 करोड़ रुपए आई थी। ये हमने 5 से 6 july current अफेयर की वीडियो में कवर कराया है, तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है कि पाकिस्तान को आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने कितने डॉलर का लोन दिया है? यहाँ पे एक क्वेश्चन और आप जोड़ सकते हैं कि अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अंतरिम चीफ को किसे नियुक्त किया है? तो ये मैं आपको बता देता हूँ, डेविड लिप्टन को अंतरिम चीफ के रूप में नियुक्त किया है। और ये अब आपको बताना है कि कितने डॉलर का ऋण या लोन पाकिस्तान सरकार को दिया है आईएमएफ ने। सरकार ने 2025 तक जीडीपी का कितने प्रतिशत स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करने का लक्ष्य रखा है? ठीक है, अभी ये आर्थिक सर्वेक्षण आया था, उसके माध्यम से ये बताया गया है। अगला क्वेश्चन है कि गोवा सरकार द्वारा किस प्रोग्राम की शुरुआत की गई है? गोवा सरकार द्वारा अभी एक प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी कि दिल के द्वारा जो बीमारी होती है उससे ग्रस्त लोगों के लिए एक प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी, उसको मैं लास्ट में भी आपको बताता हूँ। अगला क्वेश्चन है कि 1076 सीएम हेल्पलाइन किस सरकार द्वारा, किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? ये सीएम हेल्पलाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, 1076। अगला क्वेश्चन है कि डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एनएमई आईसीटी कार्यक्रम किस मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है? इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य मैंने आपको बताया था कि, कि देश में सभी विद्यार्थियों को सर्वोत्तम गुण, गुणवत्ता वाली सामग्री निःशुल्क उपलब्ध कराना है। तो ये किस मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है, देखते हैं अभी अपन। अगला क्वेश्चन है कि किन दो राज्यों के द्वारा स्थानीय नागरिकों का रजिस्टर एनआरसी तैयार किया जा रहा है? ये मैंने अभी आपको पहले चर्चा किया कि पूर्वोत्तर राज, रा, पूर्वोत्तर के तीन राज्यों का पिछले सप्ताह अपन ने चर्चा की थी। तो एक राज्य को मैं आपको बता चुका हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने 100 करोड़ का जुर्माना लगाया, और किन दो राज्यों के द्वारा स्थानीय नागरिकों का रजिस्टर तैयार किया जा रहा है ये बताइए। अगला क्वेश्चन है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई है? ठीक है, तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा किस किस मतलब कि उसका मुख्य उद्देश्य ये था कि भारत में अनुसंधान संस्कृति को बढ़ावा देना है। तो इस योजना का नाम आप लोग बताइए। अगला क्वेश्चन है, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना देश में कब तक लागू की जाएगी? विथ डेट आपको बताना है।
आखिरी क्वेश्चन इस वीडियो का ये है कि किस शहर के द्वारा, किस शहर के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा गठबंधन आईएसए की पहली संयुक्त अभ्यास, पहला संयुक्त अभ्यास कौन सा है? आईएसए एल ई एक्स नाइनटीन की मेजबानी कर रहा है। ये भी मैंने वीडियो के माध्यम से कवर किया है। तो चलिए इन क्वेश्चनों के अपन आंसर देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमने आपसे पूछा था कि बीएसएनएल के सीएमडी किसे नियुक्त किया है? तो बीएसएनएल के सीएमडी पी के पुरवार जी को नियुक्त किया है। पहले आप स्वयं अपना आकलन कीजिए, उसके बाद जिस क्वेश्चन का आपको आंसर ना आए तो आप पीछे वीडियो में देख सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमने आपसे पूछा था कि किसे बीएसएनएल का सीएमडी नियुक्त किया है? पी के पुरवार है इसका आंसर। दूसरा क्वेश्चन हमने आपसे पूछा था कि किस राज्य सरकार द्वारा सत्रह पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जाति की सूची में शामिल किया गया है? तो ये हमने आपको बताया था उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने पूछा था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले अब कितनी भाषाओं में आएंगे? सात भाषाओं में आएंगे। अंग्रेजी में तो आते ही थे, छह अन्य और भाषाएं ऐड कर दी गई हैं। वो भाषाएं हैं हिंदी, असमी, मराठी, कन्नड़, तेलुगु और उड़िया। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा सौ करोड़ का जुर्माना लगाया? मैंने बताया था पूर्वोत्तर का राज्य मेघालय सरकार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने आपसे पूछा था कि जल शक्ति अभियान का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो जल शक्ति अभियान के राजदूत आमिर खान जी को नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है एन एस स्वामीनाथन, ये हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर नियुक्त किए गए थे। अगले क्वेश्चन का आंसर दोहा और कतर है। यानी क्वेश्चन ये था कि आईबीएसएफ स्नूकर विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था, जिसमें भारत उप विजेता रहा था और पाकिस्तान विजेता रहा था। यह दोहा और कतर में आयोजित किया गया था। हमने आपसे पूछा था कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप उत्तर कोरिया की सीमा पर कब गए थे? तीस जून को। ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन, भारत और फ्रांस के मध्य जो संयुक्त अभ्यास इस बार हुआ था वो गरुण नाम से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, के नटराजन, भारतीय तटरक्षक बल के तेईसवें प्रमुख के रूप में के नटराजन जी को नियुक्त किया गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि भारत की सर्वोत्तम लंबी विद्युतीकृत रेलवे सुरंग किस राज्य में स्थित है? ये हमने आपको बताया था, 6.6 किलोमीटर लंबी है, आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। 6 बिलियन डॉलर का ऋण आईएमएफ ने पाकिस्तान सरकार को उसकी अर्थव्यवस्था सुधारने के लिए दिया है। ढाई प्रतिशत इसका आंसर किस क्वेश्चन? क्वेश्चन ये था कि सरकार ने 2025 तक जीडीपी का कितने प्रतिशत स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो 2.5 प्रतिशत जीडीपी का स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। स्टेमी गोवा सरकार द्वारा एक प्रोग्राम चालू किया है दिल का दौरा बीमारी से ग्रसित लोगों के लिए, ठीक है। उत्तर प्रदेश, फिर से उत्तर प्रदेश आया। सीएम हेल्पलाइन हमने आपको बताई थी one zero seven six CM helpline, ठीक है, ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमने पूछा था कि डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए N M E I C T programme किस मंत्रालय द्वारा चालू किया गया? मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा। ठीक है? एनसीआर की यहाँ पे बात की थी हमने कि स्थानीय नागरिकों का रजिस्टर तैयार किया जा रहा है तो किसके द्वारा? असम के द्वारा पहले किया गया था और बाद में नागालैंड के द्वारा। स्ट्राइड यूजीसी के द्वारा चलाई गई एक योजना है, कार्यक्रम है, ये याद रखना है आपको। और लास्ट इसके बाद क्वेश्चन हमने हमसे पूछा था कि 30 जून 2020 एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना, ये कब से लागू की जाएगी? 30 जून से। 1 जुलाई से मत याद रखना, यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि 1 जुलाई आप लोग लगा दें, लेकिन 30 जून याद रखना है। और आखिरी क्वेश्चन है कि कौन सा शहर अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा गठबंधन आईएसए की पहली संयुक्त सुरक्षा अभ्यास, कौन सा था अभ्यास? आईएसए एल ई एक्स नाइनटीन, इसकी मेजबानी कर रहा है अबू धाबी। और इस सप्ताह में हमने तीन दिवस पढ़े थे। पहला दिवस अपन ने पढ़ा था 1 जुलाई को ही तीनों दिवस मनाए गए थे। कौन से था? जीएसटी, डॉक्टर्स डे और तीसरा पढ़ा था कौन सा? डॉक्टर्स डे किसके लिए बनाया था? ठीक है, और एसबीआई का स्थापना दिवस। तो एसबीआई का जो स्थापना दिवस था वो सिक्सटी फोरवा था और जीएसटी की द्वितीय वर्षगांठ, सेकंड वर्षगांठ अपन ने मनाई थी क्योंकि ये 2017 से लागू हुआ था। तो ये है हमारा आज का वीडियो। आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ में लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई भी, अगर आपको कोई भी डाउट या सुझाव आता है तो नीचे दी गई व्हाट्सएप लिंक के माध्यम से या कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से आप अपने सुझाव या डाउट बता सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.